हे गाइज, हेलो गाइज, क्या चल रहा है, क्या ऐसा चल रहा है बाई हमारा तु सब कुछ खूल चल रहा है, तुम लोग अपनी सोचो, I'm sure तुम लोग कही तरह, तुम्हारे आइडियाज और पार्टी भी बोरिंग ही होंगे रिली, चलो कोई बात ही, आज रात देख लेंगे कि किस में कितना है दब आज ये रिष्टा क्या कहलाता है, में गोईं का हाउस बन गया है जंग का मैदान जंग है बोईज वर्सेज गर्ल्स की, और ज़रा सोचिये कि दोनों के भी जंग क्यों अच्छिडी है अरभाई नक्ष और कीर्ती की बैचलर्स थीम पार्टी को लेकर जी हाँ, हमेशा की तरह फिर से ये रिष्टा कि इस शादी में कीर्ती और नक्ष की शादी से पहले बैचलर्स पार्टी होने वाली है और इस बैचिलोस पार्टी में किसकी थीम क्या होगी ये सबसे बड़ा सवाल है इसलिए नैरा और कीर्टी लगे हैं आज माधा पच्छी करने में और अचानक नैरा को आया एक जबर्दस आइडिया वाव नायरा लड़किया तो हिप हॉप वाली आउट्फिट में काफी कूल लगेंगी अब ज़रा ताक जहां कर ले लड़कों की टीम में जिन्होंने अपनी थीम को टॉप सीक्रेट रखा है लेकिन अचाना घर पर एक पार्सल आजाता है जिसे लेकर कार्टिक नैरा की लड़ाई हो जाती है और ये पार्सल गिर जाता है और पार्सल में रखे सामान को देखकर दोनों टीम है शौक में है क्योंकि इस पार्सल में है लड़कों के हिप होप थीम के कपड़े फिर क्या था थीम को लेकर होने लगी लड़ाई और फाइनली टॉस से फैसला किया गया कि किस की टीम की जोली में जाएगी हिप होप थीम और हमेशा की तरह लड़कें इस बार भी जीत गई बेचारे लड़के अब कौन से नई थीम डिसाइड करेंगे लड़कें आण के हारने बायक्यों चला रही है अच्छा तो नहीरा इन वायकर्स थीम का आइडिया दे रही है सच्छ कमाल का आइडिया है यह वैसे एक तरफ जहाँ लड़कें और लड़केों की पाटी को लेकर खीशतान चल रही है वही दूसरी तरफ घर में भी फिलहाल सब कुछ ठीक होता नजर आ रहा है इससे पहले कार्थिक को अकेले में अपनी गलती का एहसास होता है तो चल ये देखना ये है कि गोईंग का हाउस की थीम पार्टी अब कैसी होती है आज तक ब्यूरो